हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं टेम्परेंस एंड ड्यूरेशन। और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। टेम्परेंस का कार्ड पेशेंस की बात करता है, सब्र की बात करता है, बैलेंस की बात करता है, मॉडरेट एनर्जीज़ की बात करता है। और कहीं ड्यूरेशन का कार्ड स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है। आप लोग देख पा रहे होंगे इस कार्ड में माउंटेन्स बने हुए हैं और माउंटेन्स कहीं बहुत ही एक you know again strong will power की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अपने मकसद, अपने गोल को लेकर अगेन बहुत ज़बरदस्त एक will power determination deeper level पे रह रहा है और सरफेस लेवल पे आप बहुत सब्र, बहुत पेशेंस के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए Aquarius, जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो हमारे गोल, हमारे मकसद को अचीव करने से हमें कोई नहीं रोक पाता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी अगेन रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए जो लोग ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए मैसेज भी है कि आप बहुत will power determination के साथ चीज़ों को डील करें। और देखिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी किसी लेवल पे आती हुई दिख रही है। कोई चीज़ अगर आप बहुत टाइम से बहुत ज़्यादा कर रहे थे या फिर बहुत कम कर रहे थे, उसी से ही रिलेटेड एक बैलेंस भी आप लाना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं। और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए आप ट्राई या फिर एक्सप्लोर भी इस वीक करते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड इस वीक की एनर्जीज काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of swords and following. तो देखिए एक तरीके से ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहां सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड किसी लेवल पे किसी तरीके की चीटिंग की बात करता है, वहीं फॉलोइंग के कार्ड में आप देख पा रहे होंगे कि लॉयल्टी लिखा हुआ है और ये लॉयल एनर्जीज की बात करता है। तो देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग अगर हम देखें इस वीक के एनर्जी स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में, तो हो सकता है कि जिस इंसान पे, जिस सिचुएशन पे, जिस चीज़ पे आपने बहुत ज़बरदस्त ट्रस्ट किया, उसी की ही तरफ से किसी लेवल पे एक चीटिंग वाली एनर्जीज रह सकती हैं या फिर एक मैनिपुलेशन रह सकती है। और देखिए स्पेसिफिकली देखें तो सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं एस्केपिज्म वाली एनर्जीज की बात करता है, कहीं चीज़ों को इग्नोर करने की, अवॉइड करने की बात करता है, मैनिपुलेशन की बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। और देखिए कुछ ऐसा ही अगेन आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। कुछ Aquarius ऐसी एनर्जीज में हो सकते हैं और कुछ Aquarius के आसपास के लोग या सिचुएशंस ऐसी रह सकती हैं। और देखिए Aquarius, अगर आप ऐसी एनर्जीज में हैं तो कहीं आप अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, आप लोगों से, सिचुएशन से कहीं बचते बचाते दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप कर रहे हैं Aquarius, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब हम सिचुएशन को अवॉइड करते हैं इस डर से कि अगर हमने इसको अपफ्रंट होके डील किया तो हम परेशान होंगे, तो हम बहुत ही टेम्परेरीली उस परेशानी को अवॉइड कर रहे होते हैं, क्योंकि बैक सीट में वो कहीं एक्युमुलेट होती रहती है, इकट्ठा होती रहती है और एक टाइम आता है कि वो इतनी बड़ी हो जाती है कि चाह कर भी फिर हम इग्नोर नहीं कर पाते हैं और उस टाइम पे अगेन वो इतनी बड़ी हो जाती है कि हम उसको डील भी प्रॉपरली नहीं कर पाते हैं। और अगर देखिए Aquarius, आप चीज़ों को, लोगों को मैनिपुलेट कर रहे हैं तो यहाँ पे भी थोड़ी सी अपनी चेकिंग कर लें। अगर ये मैनिपुलेशन हेल्दी है, यानी कि आपके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हैं, तो बहुत अच्छी बात है। कभी-कभी हमें ऐसी एनर्जीज़ में रहना पड़ता है, लेकिन अगर आपको लगे कि आपके इंटेंशंस, आपके मोटिव्स ठीक नहीं हैं, तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ को चेक करके आप करेक्ट करें। और देखिए अगर लोग मैनिपुलेटिव हो रहे हैं तो यहाँ पे भी थोड़े से आप अलर्ट रहें, थोड़े से आप कॉशियस रहें, ब्लाइंडली किसी को भी आप ट्रस्ट ना करें। और देखिए बहुत बड़ा एक रीज़न इस वीक ऐसी एनर्जीज़ का हो सकता है कि आप ब्लाइंडली लोगों को फॉलो कर रहे हैं या फिर किसी इंसान को आप ब्लाइंडली फॉलो कर रहे हैं, आप अगेन मैं कहूँगी ब्लाइंड ट्रस्ट कर रहे हैं। और देखिए जब भी, भी हम ब्लाइंड ट्रस्ट करते हैं ना, तब हम परेशान होते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आप ट्रस्ट ना करें, देखिए ट्रस्ट तो हमें करना ही पड़ता है, उसके बगैर गुजारा नहीं है, लेकिन आंखें बंद करके आप ट्रस्ट ना करें।
और देखिए, अगर ऐसा आप करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेटर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है रेड और ये कार्ड कहता है फॉरगिव। तो देखिए, किसी भी इंसान को लेकर अगर आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, एक ग्रजेस आपके मन में है, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई उन्होंने आपके साथ बहुत गलत किया और आप कभी भी उनको माफ़ नहीं कर पाएंगे, या फिर आपसे ही किसी के लिए कुछ गलत हो गया और आप सोच रहे हैं कि भाई आप खुद को कभी भी माफ़ नहीं कर पाएंगे, तो ये कार्ड कहता है कि बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप फॉरगिव करें, क्योंकि देखिए जब तक आप फॉरगिव नहीं करेंगे तब तक आप अपने लिए एक सुकून, एक पीस ऑफ माइंड नहीं ला पाएंगे। और इसीलिए देखिए कहते भी हैं कि हमें फॉरगिवनेस प्रैक्टिस करनी चाहिए, क्योंकि जब हम किसी को फॉरगिव करते हैं तो हम उनके लिए कुछ भी अच्छा नहीं करते हैं, हम अपने लिए ही अच्छा कर रहे होते हैं, हम अपना ही भला कर रहे होते हैं। तो फिर से देखिए इस चीज़ का आप ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।